नमस्कार, मैं आयुषी गौड़ आप सभी का स्वागत करती हूँ SEA NEWS के विशेष प्रोग्राम Arogyam में। आज हम इस खास प्रोग्राम में बात करेंगे कान नाक गला होने वाले रोगों की। जो ये रोग होते हैं हर दूसरे व्यक्ति को खतरे में डाल देते हैं। ये बीमारियां बहुत ज़्यादा आज के समय में आम हो सकती हैं। इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ रहे हैं कान नाक गला रोग विशेषज्ञ डॉ. हिमांशु सिंह। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम में।
नमस्कार। Thank you, thank you.
जी बिल्कुल, आज हम सर जानेंगे कि ये बीमारियां होती ही क्यों हैं, क्योंकि ये तीनों बीमारियां ऐसी हैं कि ये तीनों बीमारियां आपस में संबंधित होती हैं और लोग जो है बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में रहते हैं कि किस डॉक्टर के पास जाएं, यदि उन्हें कान की समस्या है तो किस डॉक्टर के पास जाएं, नाक की समस्या है तो किस डॉक्टर के पास जाएं। लोग बहुत ज़्यादा जागरूक नहीं हैं इन बीमारियों को लेकर।
देखिए, ऐसा है कि नाक, कान, गला हमारे तीन ऐसे ऑर्गन हैं जो कनेक्टेड हैं एक दूसरे से।
जी
तो कभी भी जैसे गले का कोई इन्फेक्शन होगा तो उसका दर्द कान में हो सकता है, नाक की कोई एलर्जी होगी उसकी वजह से हमें, आपने अक्सर सुना होगा कि बहुत ज़्यादा ज़ुकाम होता है किसी को, हम अगर नॉर्मल भाषा में बात करें तो उसके कान बंद हो जाते हैं, तो ज़ुकाम भी, ज़ुकाम का जो इन्फेक्शन है नॉर्मल कोल्ड का, वो भी कानों तक पहुंच जाता है।
जी।
तो ये इसलिए कॉमन ज़्यादा है कि कोल्ड एंड कफ आम लोगों को होता ही है, उसकी वजह से कानों पे भी असर आता है। तो जब भी ऐसा कुछ है कि नाक या गला या कान में ऐसी कोई समस्या आ रही है तो खुद आ, मेडिकल स्टोर पे दवाई ना लेके, खुद से ना जाके या किसी जनरल फिजिशियन को ना दिखा के आप एक विशेषज्ञ के पास जाएं, ENT स्पेशलिस्ट के पास जाएं।
डॉक्टर ना बने। जी बिल्कुल, आपने बहुत खूब कहा कि लोग आजकल खुद डॉक्टर बनने लग जाते हैं।
जी हाँ
आ, मेडिकल स्टोर पर गए, केमिस्ट पर गए, एक ड्रॉप ली, कहा जाता है कि आंख में भी ड्रॉप डाल सकते हैं और कान में भी वही सेम ड्रॉप डाल सकते हैं, तो लोग ऐसा कर लेते हैं, लेकिन बाद में जो उन्हें हर्जाना भुगतना पड़ता है वो बहुत ज़्यादा परे होता है।
जी हाँ हाँ, कुछ ड्रॉप्स ऐसी होती हैं जो कान की और आँख की सेम होती हैं, बट वो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही लेनी चाहिए, खुद से नहीं लेनी चाहिए या कोई मेडिकल स्टोर वाला दे दे तो नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि आपको पता नहीं है आपका कान का जो दर्द है वो किस वजह से हो रहा है।
जी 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 जी।
हो सकता है उसमें कुछ फंगल इन्फेक्शन हो, हो सकता है कान के पर्दे में छेद हो, हो सकता है वो दर्द सिर्फ इसलिए हो कि आपके जबड़े के जॉइंट में कोई दर्द है, उसकी वजह से भी कान में दर्द होता है।
जी।
तो वो एक विशेषज्ञ पे चेक करा के, ENT स्पेशलिस्ट पे दिखा के तभी कुछ भी लेना चाहिए। ऐसा भी नहीं है घर के नुस्खे ट्राई कर रहे हैं, कोई सरसों का तेल डाल लेता है, किसी ने कुछ बोल दिया तो वो कर लिया, तो ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए।
जी बिल्कुल।
ये और डैमेज ही करती हैं हमारे कान के पर्दे को और दिक्कत बढ़ी जाती है इससे। तो बेहतरी ये होती है कि अगर कोई भी ऐसी दिक्कत हो रही है तो आप जाके एक बार चेक करवाएं और उसके हिसाब से ही दवाइयाँ लें।
जी बिल्कुल। सबसे पहले अगर हम बात कान की ही कर लेते हैं, आ, क्या होता है कभी कभार लोग स्विमिंग पूल में जाते हैं, आजकल बहुत ज़्यादा ये ट्रेंडिंग है, आजकल जो यूथ है, युवा हैं, स्विमिंग पूल में गए, कान में पानी भर गया तो आ, अपने जो प्लकर होता है उससे कान कुरेदने लग जाते हैं, सुई पिन ये सब कुरेदने लग जाते हैं, ये कैसे देखते हैं आप इस चीज़ को?
हाँ देखिए, ये चीज़ तो कुछ नहीं करनी चाहिए, स्विमिंग पूल नहीं, हर एक अगर आप ये कहें कि नॉर्मल व्यक्ति को भी आदत हो जाती है कान में चाबी डालने की या एक ईयरबड बहुत चल गया है, तो ये सब चीज़ें एक साइकोलॉजिकल प्लेजर ज़्यादा देती हैं कि अगर एक खुजाना चालू करा तो हम उससे कर ही रहे हैं, बट वो नहीं करना चाहिए।
जी। जी। बिल्कुल।
कुछ भी चीज़ कान में नहीं डालनी चाहिए क्योंकि वो और डैमेज कर सकती है। आपको नहीं पता कान का पर्दा कितना अंदर है, क्या है, तो आपके कान के पर्दे पे भी डैमेज हो सकता है।
जी।
तो ईयरबड नहीं डालनी चाहिए, कान की सफाई खुद से नहीं करनी चाहिए, कोई चाबी पिन नहीं डालनी चाहिए। अगर ऐसा कुछ लग रहा है आपको, कान बंद लग रहा है या कान में कोई दिक्कत हो रही है, तो आप चेक कराएं, डॉक्टर के पास जाएं। और ऐसा कुछ है नहीं है, कान साफ़ करना खुद से ज़रूरी होता है।
जी।
एक नॉर्मल एक हमारा शरीर है इस तरीके से बना हुआ है कि जो नॉर्मल मैल जमता है वो कान साफ़ होता रहता है। अब किसी के ज़्यादा जमता है, किसी को दिक्कत बढ़ती है, तो वो आए स्पेशलिस्ट को दिखाए और फिर करवाए, खुद से डॉक्टर ना बन के।
कई बार देखा जाता था डॉक्टर कि जो पुराने ज़माने में दादी नानी हुआ करती थी वो बच्चों को लेके बैठ जाती थी और कान उनके साफ करने लग जाती थी कि कान में वैक्स हो गया है, मैल भर गया है।
हाँ ये नहीं तो उससे आप क्या करते हैं ना, आपको ऊपर का मैल दिखता है, आप वो साफ़ करने के चक्कर में वो मैल को और अंदर कर देते हैं, जिससे और दिक्कत बढ़ जाती है।
जी। जी।
और मैल जो बनता है वो कान के बाहरी हिस्से में ही बनता है, तो खुद से साफ़ ना करते हुए उसको ये है कि अगर आपको दिख रहा है तो नॉर्मल उतना मैल, कुछ जो मैल रहता है वो तो रहता ही है, उसका भी एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म होता है हमारी बॉडी में कि वो रोकता है कि कुछ कीड़े मकोड़े ऐसे ना चले जाएं। आ, बाकी ये भी देखा जाए, आपने देख ये देखा होगा कुछ गाँवों में कहते हैं कि बग निकलवाने जा रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, बट ऐसा कुछ नहीं होता।
जी जी बिल्कुल।
बच्चों के कानों में ऐसा कुछ नहीं होता कि कीड़े हो जाते हैं या कुछ होता है। तो अगर बाहर से जो मैल दिख रहा है, वो जो नॉर्मल मैल है वो तो नॉर्मल रहता है, अगर ज़्यादा दिख रहा है तो आप एक बार जाके चेक कराएं, लगेगा डॉक्टर को तो वो निकालेंगे कि ज़्यादा कान बंद हो रहा है या इरीटेट हो रहा है बच्चा, अदरवाइज़ खुद से निकालने की उसको कोई आवश्यकता नहीं होती है।
यानी कि ये मैल निकालना, ये सब धारणाएं बनाई हुई हैं।
हाँ बिल्कुल।
बात करें आ, कान में पानी भर जाने की, कभी-कभी नहाते वक्त या फिर स्विमिंग पूल में जाते वक्त पानी भर जाता है लोगों के, तो उन लोगों को क्या करना चाहिए?
नहीं, वो पानी भरता तब है जब किसी के मैल बहुत ज़्यादा जमा होता है, तो वो एकदम कान बंद हो जाता है। तो उसके लिए आपको ये है कि आना चाहिए ENT स्पेशलिस्ट पे और कान चेक करना चाहिए। या कभी कभार ऐसा लगता है कान बंद हुआ, बट वो बंद जो हुआ है वो फंगल इन्फेक्शन की वजह से हुआ है, क्योंकि स्विमिंग पूल में ज़्यादा जाने से या ऐसे पानी में जाने से आदमी को कभी बार फंगल इन्फेक्शन भी होता है।
जी।
जब मौसम चेंज होता है उस समय पे होता है, ह्यूमिड मौसम होगा तब होगा, तो ऐसा कुछ इन्फेक्शन होता है तो उसकी वजह से भी कान बंद होता है। अब कान बंद सिर्फ पानी जाने से या मैल से नहीं होता, पानी नॉर्मल जाएगा कान में निकल जाएगा अगर उसका नॉर्मल कान है तो। ये है।
यानी कि तमाम समस्याएं हो सकती हैं कान बंद होने के पीछे भी, जो आम लोगों को तो मालूम ही नहीं है।
जी जी, बहुत समस्याएं हो सकती हैं। बिल्कुल।
और दूसरी समस्या ये होती है कि जो आसपास स्पीकर्स लगे होते हैं, बुजुर्गों को इससे बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, दिल घबराने लगता है अगर उन्हें ज़्यादा वॉल्यूम सुनाई देती है, ज़्यादा तेज़ आवाज़ में गाने या कुछ भी सुनाई देती है, आवाज़ सुनाई देती है, तो उनका दिल घबराने लगता है।
हाँ, देखिए नॉइज़ पॉल्यूशन तो एक है ही बड़ी चीज़, तो ये जो बड़े-बड़े लाउड स्पीकर लगते हैं उनका भी एक वॉल्यूम जो होता है वो स्पेसिफाइड रहना चाहिए और इतने ज़्यादा स्पीकर एक जगह पे नहीं रहने चाहिए, क्योंकि आपने देखा होगा कि आजकल कोई भी प्रोग्राम हो रहा है, कुछ हो रहा है, तो इतने स्पीकर्स बड़े लगे हुए हैं।
जी। जी। जी।
अगर गाड़ी में भी कोई ट्रैवल कर रहा है, निकल रहा है, तो अंदर तक इतनी तेज़ आवाज़ आती है कि तो वो तो बिल्कुल मतलब अलाउ नहीं है कि कोई भी बुज़ुर्ग भी नहीं, बच्चों को भी उन स्पीकर्स के पास नहीं जाना चाहिए क्योंकि वो हियरिंग को डैमेज ही करेंगे।
यानी कि वो बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है, यानी कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक हो सकता है।
जी, जी, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। जी, जी।
हम बात कर रहे हैं डॉक्टर एक जागरूकता की।
जी।
आ, कई बार देखा गया है कि लोग कान की मशीन से बहुत बचते हैं। अगर उन्हें डॉक्टर ने बता दी कि आपके आपको कम सुनाई देता है तो आप कान की मशीन का प्रयोग करिए, तो वो बहुत ज़्यादा बचते नजर आते हैं।
जी। देखिए, ये एक हमारी सोसाइटी में, हमारे समाज में बना हुआ है कि अगर हमें देखिए दिखाई कम दे रहा है तो हम चश्मा पहन लेंगे, ठीक है, हमें पढ़ने में नहीं आ रहा तो हम चश्मा लगा लेंगे, लेकिन सुनाई नहीं दे रहा तो हम वॉल्यूम बढ़ा देंगे या सामने वाले से बोलेंगे भाई थोड़ा दोबारा तेज़ बोलो या ज़ोर से बोलो।
जी। जी। जी।
तो ये एक हमारे समाज में बना हुआ है कि कान की मशीन नहीं लगाएंगे कि लोग बहरापन या उस चीज़ का एक स्टिग्मा कहें हम जो अभी तक मेंटेन्ड है, बट ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर एज के साथ साथ जैसे आंखें कमज़ोर होती हैं वैसे सुनाई की शक्ति भी कमज़ोर होती है, तो उसके लिए हम एडवाइस करते हैं कि मशीन यूज़ करनी चाहिए।
जी।
और आजकल मशीन भी ऐसी आ गई हैं जो दिखती भी नहीं है कानों में, इस तरह से लगती हैं। तो मशीन यूज़ करने का ना कारण एक ये था कि पहले बड़ी बड़ी मशीन आती थी, दिखती थी, तो लोगों को लगता था अरे मशीन पहनेंगे लोग क्या सोचेंगे, तो वो नहीं करना चाहिए।
जी।
आप उससे पूछिए जो अगर चार लोग बातें कर रहे हैं और वो बेचारा आदमी सुन भी नहीं पा रहा है कि चार लोग क्या बातें कर रहे हैं, तो उसके मानसिक स्थिति पे क्या असर पड़ता है, वो डिप्रेशन में जाता है।
क्या बात कर रहे हैं। जी।
तो आपके घर में जो भी बड़े बूढ़े हैं या ऐसे हैं, अगर उन्हें कम सुनाई देता है तो उसे इग्नोर ना करते हुए आप ले जाएं स्पेशलिस्ट के पास। अगर वो एडवाइस करते हैं, जैसे आप चश्मा पहनाते हैं वैसे आप मशीन भी पहनाएं, ताकि वो भी अच्छे से आपसे बात कर सकें, सुन सकें, टीवी उतनी वॉल्यूम में ही सुन सकें जितनी में आप सुन रहे हैं, उन्हें अननेसेसरी टीवी की वॉल्यूम ना बढ़ानी पड़े।
जी। जी।
तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, अवेयरनेस बढ़नी चाहिए कि कानों की मशीन ऐसा नहीं है, हमारी गवर्नमेंट भी प्रोवाइड करती है, जो नहीं सुन पाते उनको भी मशीन्स दी जाती हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है हमारे सोसाइटी में अवेयरनेस लाना कि मशीन।
जागरूकता बहुत ज़रूरी है कि ये आजकल नॉर्मल हो चुका है, कान की मशीन नॉर्मल हो चुकी है।
जी। जी।
बात करें बाय बर्थ जो बच्चे होते हैं वो उन्हें सुनाई नहीं देता, तो क्या उनकी कानों की आवाज़ जो है वापस आ सकती है, मतलब कानों सुनना शुरू कर सकते हैं?
जी। जी, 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 हाँ, क मतलब वो ऑब्ज़र्व करना चाहिए। वैसे तो ये है कि हमारे जो प्रोग्राम है उसमें हेल्थ चेकअप में ये है कि 72 आवर्स में हियरिंग टेस्ट होना चाहिए, कि स्क्रीनिंग टेस्ट होता है और वो होता भी है।
जी। जी।
तो अगर उसमें पता चल रहा है बच्चा रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, या घर पे भी देख रहे हैं कि बच्चा आवाज़ की तरफ रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, तो आप चेक कराइए, ठीक है, ENT स्पेशलिस्ट के पास ले जाइए। कभी कभार क्या होता है बचपन से नसें डैमेज होती हैं बच्चों की, तो एक सुविधा होती है जिसमें हम कॉकलियर इम्प्लांट भी कर देते हैं और वो जितना जल्दी करेंगे उतना बेहतर रहता है।
जी।
उसका कारण ये है कि अगर बच्चा सुन नहीं पाएगा तो उसकी बोलने की शक्ति भी डेवलप नहीं होगी, और वो चीज़ इग्नोर नहीं करनी चाहिए।
जी।
अगर माँ बाप को लग रहा है कि बच्चा नहीं ध्यान दे रहा है, आवाज़ों की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है, तो उसे इमीडिएटली ENT स्पेशलिस्ट पे जाना चाहिए, चेक कराना चाहिए और उसका जैसा भी हो फर्दर ट्रीटमेंट कराना चाहिए, क्योंकि जितना जल्दी वो कराएंगे उतना जल्दी ये है कि चीज़ें रिकवर हो पाएंगी और बच्चे अपना नॉर्मल लाइफ डेवलप कर पाएगा, अपना नॉर्मल डेवलपमेंट हो पाएगा उसका।
यानी कि ये संभव है कि यदि आपके बच्चे की आवा-, बच्चा आवाज़ नहीं सुन पा रहा है बचपन में, तो वो बाद में संभव हो सकता है, सुनने योग्य हो सकता है।
हाँ, हो सकता है, कारण देखने पड़ते हैं कि किस वजह से है।
जी।
बचपन से ही उसका अगर नसी डैमेज है तो इम्प्लांट से हो सकता है या कुछ और है तो वो कारण पे डिपेंड करता है, बट हाँ सुन सकता है। और ऐसी भी गवर्नमेंट ने स्कीम्स स्टार्ट कर रखी हैं जिसके अंदर अंडर कॉकलियर इम्प्लांटेशन होता है और ENT सर्जन्स करते हैं।
जी। बात करें कान बहने की, क्योंकि ये समस्या बहुत आम है, छोटे बच्चों का जो कान बहने की समस्या है वो बहुत ज़्यादा होती है और ये बड़ेपन तक रहती है। क्या इसका कोई परमानेंट इलाज नहीं है?
आ परमानेंट ये है कि इग्नोर नहीं करना चाहिए बचपन में। अगर बच्चे कान बह रहे हैं तो ये होता है कि आप बच्चे को लिटा के दूध पिलाते हैं, वो नहीं पिलाना चाहिए।
जी।
जो एक ब्रेस्ट फीडिंग का एक प्रॉपर तरीका होता है जो पीडियाट्रिशियन एक्सप्लेन करता है, बताते हैं कि आप उसका सिराना उसका उठा रहे, क्योंकि बच्चों की जो नाक के और गले के पीछे ट्यूब होती है जो कान को जोड़ती है, वो पाँच साल तक वयस्क के साइज़ तक नहीं आ पाती, तो वो ट्यूब ब्लॉक होती है तो कानों में इन्फेक्शन होता है, उसकी वजह से कान बहते हैं।
जी।
तो तभी जब भी पाँच साल तक बच्चों को सर्दी भी होगी तो जल्दी जल्दी बहेंगे। अगर वही इन्फेक्शन जल्दी जल्दी होता है तो कभी कभार कान के पर्दों में छेद भी हो जाते हैं, तो वही फिर बड़े तक रहता है। तो अगर हम ये जागरूकता भी लाएंगे कि दूध पिलाने का भी एक सही तरीका रहना चाहिए, लिटा के बच्चों को दूध ना पिलाएं, ठीक है, सिराना उठा रहना चाहिए, या अगर इन्फेक्शन हुआ है बच्चों के कान में तो उसका ट्रीटमेंट कराएं, उसको इग्नोर ना करें, या बार बार इन्फेक्शन हो रहा है तो उसे दिखवाएं और उसका परमानेंट ट्रीटमेंट कराएं। अदरवाइज़ वो इन्फेक्शन जो होता है, जैसे आपने बोला कि वो बड़े तक रहता है, तो परमानेंट कान के पर्दे में छेद हो जाता है, उसकी वजह से होता है।
जी।
और भी बहुत कारण होते हैं कि नाक के पीछे कोई मांस बढ़ा हुआ है, उसकी वजह से बच्चों के कान में दिक्कतें आ रही हैं, तो उस चीज़ को इग्नोर ना करें क्योंकि उससे बच्चे के डेवलपमेंट पे भी असर पड़ता है।
तो क्या इसका परमानेंट एक सॉल्यूशन संभव है कि अगर हमने इलाज करा लिया, हमें समस्या है, हम इलाज करा चुके हैं, तो क्या वो समस्या वापस दोहराएगी नहीं?
अगर उसका कारण ये है और कारण सही पता चल जाएगा तो उसका इलाज है, ऐसा ये नहीं है कि हाँ वो समस्या नहीं आएगी। और अगर दोबारा आती है तो उस तरह से वो प्रिकॉशंस बताए जाएंगे पेरेंट्स को, बच्चे को, जैसा भी होगा समझाया जाएगा। बट ऐसा नहीं है कि अगर उसका बचपन में कान बह रहा है तो बड़े तक बहता रहेगा, ऐसा नहीं होता है। तो जी।
जी बिल्कुल। अगर हम बात करें नाक की, नाक में लोगों को बहुत ज़्यादा समस्याएं होने लगती हैं, सांस लेने में बहुत ज़्यादा आजकल परेशानी देखी जा रही है।
जी।
ये परेशानी एक टाइम था डॉक्टर की बुजुर्गों को होती थी, लेकिन अब कोविड के बा, बाद से तो क्या बुजुर्ग क्या बच्चे सब समान हो चुके हैं, बच्चों को भी सांस लेने में समस्या होती है।
जी जी जी। जी। जी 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 जी। देखिए ऐसा है कि कोविड के बाद से थोड़ा-सा, एक तो कोविड के टाइम पे एक्सपोजर जो था वो बहुत कम हो गया था, लिमिटेड हो गया था।
जी। जी।
अब कोविड के बाद से एकदम एक्सपोज हो रहे हैं चीज़ों से, तो एलर्जीज़ बढ़ रही हैं। जैसा कि हमारी बॉडी का एक रिएक्शन होता है, एलर्जी क्या है कि वातावरण में जितने भी पदार्थ हैं उनके अगेंस्ट जो रिएक्शन आता है।
जी।
अस्थमा भी एक तरह का एलर्जी ही है कि हमारी बॉडी जो है वातावरण के अगेंस्ट रिएक्ट करती है। तो एलर्जीज़ बढ़ने का कारण एक ये भी है कि उसके बाद हमारा एक्सपोजर बढ़ रहा है, तो अब बच्चों में भी, अडल्ट्स में भी बहुत केसेस आते हैं कि नाक की एलर्जी हो रही है, नाक बह रही है, छींकें आ रही हैं, ज़रा सा निकले तो उससे भी ये है कि आपकी जो डेली लाइफ स्टाइल है वो सेक्रीफाइस होती है। तो उसके लिए यही है कि अगर ऐसा हो रहा है तो आप स्पेशलिस्ट के पास जाएं, दिखाएं, तो एलर्जी को कंट्रोल करा जा सकता है। वही एलर्जी को अगर आप इग्नोर करेंगे तो जैसा आपने बोला कि सांस की दिक्कत होने लगती है, तो नाक से ही जब आपको पता है कि नाक में आपको एलर्जी है और उसे आप इग्नोर करते रहें तो फिर वो छाती तक पहुंचेगी और सांस की भी दिक्कत होगी।
जी।
तो आप एक तरह से नाक पे ही उस एलर्जी को कंट्रोल कर सकते हैं और उस चीज़ को रोका जा सकता है उन दिक्कतों को।
काफ़ी सारी बीमारियों से बचा जा सकता है।
जी।
कभी कभार देखा गया है कि कुछ लोग होते हैं जिन्हें नजरे की बहुत ज़्यादा समस्या होती है कि उन्हें नजरा बना ही रहता है, उसका क्या कारण है?
हाँ। जी जी, वो वही है, वो उसको नज़ला हम एलर्जी को ही एक तरह से देसी भाषा में बोलते हैं कि वो बहुत सेंसिटिव होते हैं। सेंसिटिव इन द सेंस कि हाइपर सेंसिटिव होते हैं।
जी।
हाइपर सेंसिटिव ये है कि आपको ज़रा सा कुछ भी निकले, आप किसी भी ठंडे से गर्म में गए या वैसे हुआ तो आपको आपकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो उतनी इफ़ेक्टिव नहीं होती, जिसे हम बोलते हैं इम्यूनिटी, वो वीक रहती है, तो आपकी बॉडी रिएक्ट करती है, तो उसी को हम नज़ला बोल देते हैं।
जी।
तो उसके लिए वही है कि एक तरह से एलर्जी को कंट्रोल हम कर सकते हैं, क्योंकि वो बॉडी का एक रिएक्शन है। क्योर करना, ख़त्म करना तो वो तो पॉसिबल नहीं है, बट हाँ हम कंट्रोल इस लेवल तक ले आएंगे कि आपको बार बार वो चीज़ अटैक्स इतना फ्रीक्वेंटली ना हो।
समस्याएं धीरे धीरे खत्म होती जाएं।
जी जी जी।
कभी कभार देखा गया है कि लोगों की नाक की हड्डी टूट जाती है, कुछ चोट लग गई या कुछ एक्सीडेंट हो गया तो नाक की हड्डी टूट गई है, तो क्या उसका वापस से उसी पोजीशन में आना संभव है?
जी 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 जी। जी जी बिल्कुल। जैसे नाक की हड्डी ऐसी है जैसे हमारे और शरीर की हड्डियां हैं, आपकी हड्डी का किसी का भी फ्रैक्चर होता है, आप जाके ऑर्थोपेडिक्स पे जो हड्डी रोग विशेषज्ञ होते हैं उनके पास जाते हैं, करवाते हैं।
जी।
ऐसी एक्सीडेंट में अगर नाक की हड्डी टेढ़ी होती है या कुछ होता है, टूटती है, तो उसका भी हम लोग ENT सर्जन्स करते हैं इलाज, ऑपरेट करते हैं, और नाक की हड्डी तो सीधी करी जा सकती है, कोई उसमें ऐसा वो नहीं है।
क्योंकि नाक की हड्डी जो होती है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है कि दर्द बहुत ज़्यादा होता है। यदि नाक में चोट रखती है तो दर्द बहुत ज़्यादा होता है। आ, नाक में से खून बहने की क्या समस्या है सर?
हाँ, वो भी ये है कि अभी जैसे आ, ये इस मौसम में ड्राई वेदर में अभी नाक से खून बहने की समस्याएं बढ़ेंगी।
जी।
उसका कारण ये है कि आप अभी लू चल रही है, गर्म हवाएं चल रही हैं, तो ड्राइनेस बढ़ना स्टार्ट होगी।
जी।
ड्राइनेस होगी, अब नोज़ पिकिंग उसका सबसे कॉमन चीज़ होता है, वो एक अनइंटेंशनल हैबिट होती है सब में कि आप नाक कुरेद रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, तो नाक में बहुत छोटी-छोटी नसें होती हैं जो खुल जाती हैं ज़रा सा हम कुछ भी अगर उसे साफ़ करेंगे, ड्राइनेस को हटाएंगे, तो उसकी वजह से वो ब्लीडिंग के केसेस बढ़ जाते हैं।
जी।
या बड़े बूढ़ों में देखें, हम कहें जिन्हें ब्लड प्रेशर की शिकायत है, तो उनका अगर बीपी बढ़ता है तो कभी-कभार नोज़ ब्लीडिंग, नाक से खून आना, वो बढ़ता है।
जी। जी।
तो ये थोड़ा सा चीज़ें रहती हैं, इनको गौर करना चाहिए कि नाक को साफ़ ना करें, अवॉइड करें नाक को साफ़ करना उस तरीके से।
जी।
तो इन सब
लोगों को जागरूक होना चाहिए अपनी जो स्वास्थ्य को लेकर, अपने शरीर को लेकर बहुत ज़्यादा जागरूक होने की ज़रूरत है।
जी।
हम बात कर लेते हैं अब गले की, लेकिन उससे पहले मेरे जहन में एक सवाल आ रहा है कि कान की ही एक मेरी समस्या थी कि कान में आवाज़ बजने लग जाती है, कुछ घुड़ुर घुड़ुर की आवाज़ आती है, वो क्या होता है सर?
जी। जी। जी, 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 जी। देखिए, अब वो उसका कारण ये है कि आवाज़ आना कान में, तो आवाज़ किस वजह से आ रही है, गुड़ गुड़ हो सकता है कि आपका लाउड एक्सपोजर हुआ है कुछ दिन पहले, आप किसी लाउड स्पीकर के पास पहुंच गई हैं, उसकी वजह से आपकी नस तक डैमेज हुआ है, या आपको सर्दी हुई है उसकी वजह से भी कभी कभार, जैसे मैंने बताया नाक और गले के पीछे ट्यूब होती है जो कान को जोड़ती है, तो वो सर्दी वहाँ जाती है तो भी कान में गुड़ गुड़ आवाज़ आती है।
जी। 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 जी।
या तीसरी चीज़, कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ है, आपको फीवर आया कुछ दिन पहले, तो जो कान की नस होती है उस पर असर हुआ है, उसकी वजह से आई है। तो उसके भी बहुत कारण होते हैं जो कान में गुड़गुड़ होता है, बट वो चेक कराने के लिए आपको यही है, क्योंकि आपको नहीं पता आपके कान के अंदर क्या हो रहा है।
क्या समस्या है?
हाँ, आपको नहीं समझ में आएगा, आपको दिखवाना पड़ेगा एक स्पेशलिस्ट पे, विशेषज्ञ पे, वो चेक करेंगे, फिर वो आपको बताएंगे कि ये नस की प्रॉब्लम है या आपको अभी एक्सपोजर हुआ है साउंड का, हैवी साउंड का, उसकी वजह से है, या वायरल हुआ है उसकी वजह से है, तो वो अकॉर्डिंगली ट्रीट करेंगे, आपका समाधान करेंगे।
जी। कभी-कभी लोगों के क्या होता है कि कान में कुछ कीड़ा घुस जाता है, उससे भी ये समस्या बन जाती है। काफी लोग बोलते हैं कि कान में कुछ चला गया होगा, इस वजह से आवाज आ रही है।
आ, नहीं, वो वही है कि उन्हें ऐसा लगता है वो आवाज़ आ रही है कि कुछ मच्छर चला गया है, कीड़ा चला गया है, तो लेकिन ऐसा होता नहीं है। अगर किसी के गया है तो वो चेक कराना चाहिए, तो वो दिखा देते हैं। बट वो आवाज़ इस तरह की होती है कि हाँ, लोग बोलते हैं कि झींगुर से बज रहा है कान में, तो इसलिए लगता है कि झींगुर तो नहीं चला गया, बट कान इतना छोटा होता है कि मतलब कान का रास्ता है कि उसमें इतना बड़ा कीड़ा नहीं जा सकता सकता तो उस आवाज़ आने का कारण दूसरा होता है।
जी। नहीं जा सकता।
तो
यानी कि इन सब बीमारियों का सबसे मुख्य इलाज है चेकअप कराना।
जी बिल्कुल, एक ये जो है अवेयरनेस जो आपने बोला जागरूकता, वो वही है कि हम आ, मतलब देखिए ऐसे मान के चलिए, लोगों की मानसिकता ये है कि एक कान में दिक्कत है तो क्या हुआ, कान तो हमारे पास दो हैं, आप समझ रहे हैं।
जी। जी। जी बिल्कुल।
तो वो मानसिकता को ख़त्म करते हुए कि आप समझिए इस चीज़ को, आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत ख़राब होती है।
<laughs>
तो इसलिए अगर कान में, नाक में या गले में कोई भी दिक्कत है आपको, आप जाते हैं तो अगर जैसे किसी को दिखने में कोई प्रॉब्लम होती है वो तुरंत जाता है ना आई स्पेशलिस्ट के पास, तो अगर ऐसी कोई दिक्कत है तो आप जाइए चेक कराइए, क्योंकि आप स्पेशलिस्ट नहीं हो उसके।
जी।
तो
कान और नाक की तो ऐसी समस्या है, लोग इसको बहुत ज़्यादा हल्के में ले लेते हैं कि कोई नहीं, एक दिन दर्द हुआ सरसों का तेल डाल लिया, एक दिन तो झेल ही लेते हैं।
जी। जी।
कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि बर्दाश्त ही कर लिया, दूसरे दिन ठीक हो जाएगा, तीसरे दिन ठीक हो जाएगा।
जी जी। जी जी जी।
ऐसे आलसी लोगों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए वही है कि अब कहावतें तो बहुत बनी हैं उसके लिए, लेकिन यही है कि आप एक दिन झेल के अगर आपको ऐसा लग रहा है या सरसों का तेल डाल के या घर के नुस्खे ट्राई करके आप एक परमानेंट वो लेना चाहते हैं जो जो आपका एक कम उसमें समय में और वैसे हो जाता है ठीक, आप एक बड़ी बीमारी बनाना चाहते हैं तो आप ये सब चीज़ें करिए।
जी। जी। जी।
अदरवाइज़ ये है कि आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे कान में कोई दिक्कत हो रही है तो ठीक है, आप जब आप पे सुविधाएं हैं, जब हैं लोग चेक करने वाले बने हैं तो आप चेक कराइए, और अगर कोई बड़ी चीज़ नहीं होगी तो वो बताएंगे और बड़ी चीज़ बनने से रोकेंगे। अगर आप खुद करेंगे, आपको नहीं पता है तो हो सकता है आप खुद को और ज़्यादा हानि पहुंचा दें।
बात कर लेते हैं गले के रोगों की, कि गले में आजकल बहुत समस्या होने लगी है, गले में लोगों के दर्द होने लगता है, गले में जलन होने लगती है, तमाम तरीके की समस्या, और कोविड के बाद से तो समस्याएं बहुत ज़्यादा ही बढ़ गई हैं।
जी। जी जी जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। थोड़ा सा ये हुआ है कि कोविड का थोड़ा सा गले पे रहा था तो उसके बाद से आ, ये बात सही है कि कॉफ जल्दी जल्दी होने लगा है पेशेंट्स को, खांसी जल्दी होती है, वायरल इन्फेक्शंस बहुत जल्दी होते हैं।
जी। जी।
और दूसरी चीज़ गले की समस्या एक एसिड की वजह से भी बनती है कि जिनको ज़्यादा हाइपर एसिडिटी होती है उनको भी, जैसा आपने बोला ना गले में जलन, तो हाँ वो जलन रहती है कि एसिड इतना आ जाता है कि ऊपर तक, जिसे हम रिफ्लक्स बोलते हैं, तो उसकी वजह से भी लोगों को गले में जलन होती है।
जलन रहती है। जी।
और जो गला ख़राब होना बहुत जल्दी, वो यही है कि जैसे नाक की एलर्जी है वैसे ही अगर आपको ज़्यादा कोल्ड होगा या सर्दी होगी तो नाक बहेगी, हल्की हल्की एलर्जी रहती है तो कभी कभार नाक से गले में कफ गिरता है, तो उसको हम वही बोलते हैं पीएनडी, गले का इरिटेशन। तो ये समस्याएं भी हाँ फ्रीक्वेंट हो गई हैं क्योंकि कोविड के बाद से जैसे कि मैंने बोला कि एक्सपोज़र उतना नहीं हुआ लोगों का और अब वातावरण से एक्सपोज्ड हो रहे हैं तो उनको एकदम से ये एलर्जीज़ और ये सब जल्दी हो जाता है।
क्या इन सब चीज़ों का फर्क दिल पर भी पड़ता है, दिल की बीमारियों पर भी पड़ता है?
अब एज सच डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, बट ये है कि कुछ बीपी की मेडिसिन ऐसी होती हैं, जैसे आपने बोला कि दिल की बीमारी, उससे कनेक्शन कॉफ का ये है, खांसी का, कि ब्लड प्रेशर की एक रेगुलर मेडिसिन जो चलती रहती है उसके साइड इफेक्ट्स में कभी कभार कॉफ आता है, तो वो भी देखना चाहिए कि एक जो ब्लड प्रेशर की मेडिसिन है जो काफ़ी लंबे समय से चल रही है तो वो जाके चेक कराएं या अपने डॉक्टर से बोलें कि मुझे खांसी हो रही है रेगुलर, तो वो मेडिसिन भी वो कभी कभार चेंज करते हैं, क्योंकि कुछ मेडिसिन के साइड इफेक्ट में खांसी या इस तरह का रहता है, बट खांसी की वजह से दिल की बीमारी ऐसा तो नहीं होता है यूजुअली।
जी। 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 जी बिल्कुल। और गले में एक सबसे बड़ी समस्या हो जाती है कि गले गला कट जाता है, कुछ खाने पीने में दिक्कत होती है, गले में रैशेस हो जाते हैं, कट जाता है, वो किस वजह से होते हैं?
जी। जी जी। वो गले का इन्फेक्शन होता है, फेरेंजाइटिस होता है, जैसे कि अगर वायरली उसे हम बोल सकते हैं, बैक्टीरियल भी हो सकता है कि गले का इन्फेक्शन हो जाना, आपके गले में पेन होता है, या टॉन्सिल्स बढ़ जाना, ठीक है, टॉन्सिल में इन्फेक्शन हो जाना कि कुछ भी खाएंगे तो आपको पेन होगा स्वेलो करने में या कटा कटा लगेगा।
जी। जी।
और अगर हल्का फुल्का है तो वो कभी कभार जैसे मैंने बताया कि रिफ्लक्स की वजह से भी हो जाता है, या किसी किसी को एलर्जी रहती है, किसी से आप पूछेंगे तो वो आके यही बोलेगा कि मैं अचार खाता हूँ या दही खाता हूँ तो मेरा गला कट जाता है नॉर्मल।
जी।
तो वो एक एलर्जिक थ्रोट होता है कि खट्टे से किसी को, खट्टे जो पदार्थ होते हैं वो खाते हैं, खटाई वगैरह, तो उसकी वजह से उनके गले में वैसा हो जाता है। तो यही है कि उन्हें अवॉइड करना चाहिए जिन्हें ऐसा लगता है कि खटाई खाने से हमारा गला ख़राब होता है। और अगर ऐसा हुआ कभी साल छः महीने में एक आध बार हुआ कि हाँ पेन हो रहा है या तो फीवर आया है, तो दिखाना चाहिए जाके कि इन्फेक्शन तो नहीं है कहीं गले में।
और एक समस्या हो जाती है सर कि गले में स्वेलिंग आ जाती है, यहाँ स्वेलिंग आ जाती है।
हाँ जी, हाँ वो भी ये है कि आप उसमें हिस्ट्री लेंगे कि फीवर आया है, कुछ वायरल हुआ है, तो हमारे ये गले के आसपास थूक की ग्रंथियाँ होती हैं, तो उनमें सूजन आ जाती है।
जी। जी। जी।
बच्चों में यूजुअली आती है, जो यहाँ अगल बगल हमारे कानों के नीचे होती हैं थूक की ग्रंथियाँ, वो पैरोटाइटिस बोलते हैं, या सब मैंडिबुलर ग्लैंड होती हैं, उनमें भी सूजन आ जाती है, तो वो भी इन्फेक्शन होता है, वायरल इन्फेक्शन।
जी जी।
तो अगर वैसा होता है तो वो भी आप एक बार चेक कराएं, इग्नोर ना करें उसे कि हाँ सूजन आ गई है, नॉर्मल है। तो इस चीज़ को ऐसे नहीं देखना चाहिए कि नहीं अपने आप पटक जाएगी। फिर ये होता है कि दो तीन दिन में वो चीज़ बढ़ती है और विकार रूप लेती है, फिर दिक्कत ज़्यादा होती है, फिर पेशेंट को हमें एडमिट भी करना पड़ता है। तो उस चीज़ पर ना जाते हुए अगर आपको लग रहा है कि हाँ मेरे गले में सूजन आई है, मुझे बुखार भी आया था, तो आप जाके दिखा लें उसे तुरंत ही।
यानी कि लापरवाही बीमारी को बढ़ा सकती है, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक बना सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल जी। जी।
जी, और सबसे बड़ा जो इसका उपाय है वो है चेकअप, कि यदि आपको कोई समस्या है तो आप ईएनटी स्पेशलिस्ट के पास जाएं और सबसे पहले चेकअप कराएं, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपकी समस्या क्या है।
जी। जी। बिल्कुल। इसमें से क्या है, राइट, बिल्कुल।
आप लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे सर SEA NEWS के माध्यम से?
आ, मैं यही संदेश देना चाहूँगा कि ये हमारा नाक कान गला जो एक सेंस ऑर्गन्स है हमारे, ठीक है, तो उस चीज़ को अगर उसमें कभी भी कुछ होता है तो हमें इस तरीके से लापरवाही नहीं करनी चाहिए कि ये तो अपने आप सही हो जाएगा या ऐसा कुछ हो जाएगा।
जी।
या अगर हमें एकदम से कम सुनाई देता है कि ठीक है मैं एक दो दिन में मेरे को फिर से सुनाई देने लगेगा, ऐसा कुछ नहीं, मेरा कान बंद हुआ होगा, तो उसे भी इग्नोर नहीं करना चाहिए।
जी।
आपको तुरंत ENT चेकअप कराना चाहिए, क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि आप विद इन टाइम पीरियड पहुंच जाते हैं तो उस बीमारी को हम क्योर कर सकते हैं। अदरवाइज़ ये एक टाइम पीरियड जब ख़त्म हो जाता है, लोगों को नहीं सुनाई दिया, एकदम वायरल इन्फेक्शन हुआ, कुछ नस पे डैमेज हुआ और वो फिर हफ्ते दस दिन बाद जा रहे हैं, तो फिर वो नस की रिकवरी बहुत आ, मुश्किल होता है कि वापस आ पाए। तो इस चीज़ को कभी इग्नोर ना करें। जितने भी SEA NEWS के दर्शक इस माध्यम से सुन रहे हैं, वो इस चीज़ का ध्यान दें कि अगर आपको कभी भी नाक कान गले में कोई भी दिक्कत हो रही है, समस्या हो रही है, तो उसको लिए ENT स्पेशलिस्ट हैं, आप चेकअप कराएं, वो समस्या बढ़े ना या परमानेंट ना हो, तो उस चीज़ के लिए आपको अपने शरीर का ध्यान रखना चाहिए।
जी। जी बिल्कुल, अभी डॉक्टर साहब ने बताया कि खुद डॉक्टर ना बने, खुद आ, आ, समस्या का इलाज ना करें, चेकअप कराएं।
जी।
चेकअप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि समस्या क्या है, क्या इलाज है उसका, ये सब एक डॉक्टर को ही पता होती है, एक चिकित्सक को ही पता होती है। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद सभी जानकारी के लिए।
Thank you, thank you, thank you so much.
आज SEA NEWS के खास प्रोग्राम Arogyam में फिलहाल इतना ही। हम फिर मुलाकात करेंगे, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।